दोस्तों, आज 11 नवंबर 2023 है, दो हफ्ते में ईटीएफ आने वाला है और लॉटरी की गारंटी है। आप चौंक गए होंगे क्योंकि आज तो 5 सितंबर है। दोस्तों, पूरे दो महीने में यूएस के इलेक्शंस हैं और इलेक्शंस की जानिब हमें इतनी बड़ी-बड़ी खबरें मिल रही हैं कि मेरे विचार से it is such a brainless prediction कि बिटकॉइन का प्राइस अगले साठ दिनों में और अगले छह महीने में बहुत ऊपर होगा। एंड आई थिंक हमें शायद ये ब्लेसिंग मिली है, एक आशीर्वाद मिला है ऊपर से कि बिटकॉइन का प्राइस इतना नीचे है, क्योंकि I feel हर एक दिन जो बीत रहा है वो बिटकॉइन के प्राइस को लोअर लेवल पर खरीदने का मौका हमारे हाथ से निकल रहा है। एंड that is where मेरी इस वीडियो में मैं आपको तीन चार चीज़ें बताऊंगा जिसके लिए मैं बहुत ज़्यादा बुलिश हो रहा हूँ एवरी डे, जो जो हमें खबरें मिल रही हैं और क्यों इस समय बिटकॉइन के लिए बेरिश होना I think is the worst time to do. पहले दो मिनट बिताते हैं शॉर्ट टर्म टाइम फ्रेम के ऊपर। यस, कल की वीडियो में हमें लग रहा था कि हम पच-, पचपन हज़ार की ऑरेंज लाइन टेस्ट करने जाएंगे, बट उससे पहले ही बुल्स ने ऊपर खींच लिया। एक बड़ी सी ग्रीन कलर की कैंडल आई जिसने हमें ऑरेंज बॉक्स के ऊपर ले जाया, बट ऑरेंज बॉक्स जो ऊपर वाला है फिफ्टी एट थाउजेंड का, वो डिफेंड नहीं हो पा रहा है for some reason. <clears throat> Daily closure पे भी अगर आप देखेंगे तो अभी पहली डे क्लोजर जो है हमारी वो इस ऑरेंज बॉक्स के नीचे हुई है। That shows कि बुल्स में उतना दम नहीं है, शॉर्ट टर्म में बुल्स काफ़ी परेशान है, बियर्स चार्ज ले रहे हैं। And I feel there can be potentially तीन चार दिन और हम इस ऑरेंज बॉक्स के नीचे बिताएंगे। इसलिए मैंने आपको, अ, हमारे दूसरे चैनल पर, हमारे, हमारे पेट्रियन पर भी लगातार एक बात बताई हुई है कि हमने काफ़ी सारे ऑल्ट कॉइन्स के इंसल्टिंग प्राइस ढूंढ के रखे हैं, क्योंकि एक तो होता है बिटकॉइन का नीचे जाना, एक होता है बिटकॉइन का नीचे जाकर नीचे रहना। ये दूसरे सिनेरियोज में ऑल्ट कॉइन्स ज़्यादा ब्लीड करते हैं और हमारी पूरी मुहिम रही है। I think वो समय ज़्यादा दूर नहीं है जब हम ऑल्ट कॉइन्स के ऊपर काफ़ी बुलिश होंगे, ऑल्ट कॉइन्स खरीदेंगे। वो लास्ट कैपिचुलेशन, वो बड़ा डाउन विक और वो एक साइडवेज चॉप जो है वो ऑल्ट कॉइन्स को काफ़ी ब्लीड करेगी। और उसी पर हमारा दूसरा चैनल आधारित है जहां पर हम ऑल्ट कॉइन्स की प्रेडिक्शंस भी करते हैं, ऑल्ट कॉइन्स की एंट्रीज भी देते हैं। क्रिप्टो मिलियनेयर रोहित शर्मा उसका नाम है। आगे बढ़ते हुए ये ऑरेंज बॉक्स जैसे मैंने कहा पेन देगा। कल जो है हल्का सा जो पंप आया वो यूएस के जोल्ट डेटा के बेसिस में आया था, जॉब ओपनिंग के बेसिस पे आया था। छिहत्तर लाख जॉब ओपनिंग्स हुई थी। उससे पहले महीने जून में 79 लाख जॉब ओपनिंग हुई थी। मार्केट को अपेक्षा थी कि करीब अस्सी लाख नब्बे हज़ार, eight point zero nine million job openings होगी। तो मार्केट की अपेक्षा के मुकाबले जॉब ओपनिंग्स डेटा पुअर आया। अब यहाँ पर दोनों ही बातें, अगर जॉब ओपनिंग पुअर आए तो वो अर्थव्यवस्था के लिए बुरी बात है, मार्केट को आइडियली क्रैश होना चाहिए था, बट यहाँ पर मार्केट ने पॉजिटिवली लिया क्योंकि जितनी मार्केट में नेगेटिविटी होगी, यहाँ पर भी आप देखेंगे एस एंड पी फाइव हंड्रेड ने भी पंप लिया था जैसे ही ये रिजल्ट आए, क्योंकि जितनी मार्केट में नेगेटिविटी दिख रही है उस हिसाब से यूएस के फेड के अट्ठारह सितंबर को आने वाले रेट कट के और बेहतर होने के चांसेस बढ़ते रहेंगे। और आप याद देख सकते हैं तेरह दिन बचे हैं सिर्फ, और इकतालीस परसेंट लोग अब मान के चल रहे हैं कि 50 बेसिस पॉइंट का रेट कट होगा। I think अगर 50 बेसिस पॉइंट का रेट कट होता है तो आप, मुझसे कल किसी ने पूछा था कि आप बिटकॉइन को रेट कट के दो तीन दिन बाद कहाँ देख रहे हैं। अगर 50 बेसिस पॉइंट का रेट कट होता है तो आप बिटकॉइन को पैंसठ हज़ार के पार देखोगे। तो in from a risk reward perspective आज का 58,000 डॉलर्स का बिटकॉइन एक अच्छी स्पेकुलेशन है, क्योंकि कम मार, कम लोग मान के चल रहे हैं 50 बेसिस पॉइंट अगर आता है तो सरप्राइज की तरह आएगा 50 बेसिस पॉइंट का rate cut, and I think that will be a very good trade अगर आप यहाँ से लेना चाहते हो। और इसी कारण से हमने 55,000 में काफ़ी लोगों को हाथ पकड़ के ट्रेड करवाया भी था पेट्रियन पर, एंड I think काफ़ी सारे लोग अभी ठीक ठाक प्रॉफिट पर बैठे हैं, इवन दो मार्केट बेयरिश है, ऑल्ट कॉइन्स ब्लीड कर रहे हैं, बट सही मौके पर ली गई entry always gives you a right return. और मेरे विचार से अट्ठावन हज़ार से पैंसठ हज़ार जाना मात्र तीन एक्स का अगर आप सेफ ट्रेड भी लेते हैं जिसके लिक्विडेशन के चांसेस बहुत कम रहेंगे, तो भी आपको वो जो है करीब करीब तीस परसेंट के करीब का रिटर्न, तीस परसेंट से ज़्यादा ही बल्कि चालीस परसेंट के करीब का रिटर्न मात्र अगले तेरह चौदह दिन में दे जाएगा। So that is one good chance of trading at fifty eight thousand. और अगर हम बात करें यहाँ पर अगले इस हफ्ते में और भी बड़े-बड़े दिन आने वाले हैं। अभी तो जॉब ओपनिंग आए थे, अभी अनएम्प्लॉयमेंट यूएस का आने वाला है फ्राइडे को, और कनाडा का अनएम्प्लॉयमेंट भी आना है, यूएस का फार्म पेरोल डेटा आना है। और मेरा मानना है कि इस बार अनएम्प्लॉयमेंट शायद साढ़े चार परसेंट के आसपास आएगा, तो मार्केट को एक और सरप्राइज मिलेगा। मार्केट का कंसेंसस 4.2% का है, पिछली बार 4.3% आया था। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, हाँ वैसे मैं आपको याद दिला दूं क्योंकि हमने मौके की बात की, अट्ठावन हज़ार dollar is not a bad time. अगर अभी भी आप BITGET पर ट्रेड लेना चाहते हैं तो BITGET ने कॉपी ट्रेड के लिए 500 स्लॉट्स और ओपन कर दिए, जिसमें से 34 तो पहले घंटे में निकल गए। डिस्क्रिप्शन में BITGET का कॉपी लिंक हमने दे रखा है। आप कॉपी ट्रेड से फ़ायदा क्या है, जैसे मेरा कुछ कॉपी ट्रेड अभी लॉस पर है क्योंकि मैंने आपसे हायर प्राइस पर एंट्री करी है सिक्सटी थाउजेंड में। आप मुझसे भी कम प्राइस पर रखते हैं तो मेरी कॉपी ट्रेड के बेनिफिट भी आपको मिलेंगे और साथ ही साथ आपको मेरे से भी लोअर प्राइस पे एंट्री करने का मौका मिलेगा। एंड I keep sharing वो ट्रेड का स्टेटस, तो उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, कॉपी ट्रेड लेते कहते हैं उसके लिए कैसे हैं उसके लिए डिस्क्रिप्शन में पहला लिंक दे रखा है, उसको भी आप इंजॉय कर सकते हैं। OKX अगर आपसे चल रहा है तो OKX भी ट्राई कर सकते हैं, नहीं तो BITGET का ये वाला लिंक है, इसको यूज़ करके आप ज्वाइनिंग बोनस भी प्राप्त कर सकते हैं, डिपॉजिट बोनस, और साथ ही साथ हमारी बॉट को भी कॉपी कर सकते हैं। That is always a good thing to do. यहाँ पर वो BITGET का फ्यू स्पॉट्स लेफ्ट वाला लिंक है, इसको आप वन क्लिक करेंगे तो आपको जो है आ, हमारी कॉपी जो ट्रेड हमारा चल रहा है वो आप कॉपी करने का मौका मिलेगा। अच्छा ट्रेड है। कॉपी ट्रेड में फ़ायदा क्या होता है कि डाउन साइड रिस्क बहुत कम होता है, खासकर अगर आप मेरी तरह दस एक्स नहीं लेना चाहते कॉपी ट्रेड में तो आपके लिए और बल्कि डाउन साइड रिस्क कम रहेगा, तो आप अपने लीवरेज को एडजस्ट कर सकते हैं और अपना डाउन साइड रिस्क और ट्वेंटी थाउजेंड्स में लेके जा सकते हैं, क्योंकि कॉपी ट्रेड एवरेज करता रहता है। अब बैंक ऑफ जापान के गवर्नर का कहना है कि सेंट्रल बैंक जो है वो it will continue to raise rates अगर इकोनॉमी और प्राइस परफॉर्मेंस जो है वो बैंक ऑफ जापान को अनुमति देती है कि नहीं। अब वही इकोनॉमिक्स का मानना है कि अगर 41% चांस है कि एक और रेट हाइक आएगा जापान की तरफ से। पिछली बार जापान के रेट हाइक ने और कैरी ट्रेड ने काफ़ी मार्केट में मचाया था। I know lot of लोग ये आपको दिखा के डराएंगे, बट मेरा मानना क्या है, it came as a surprise जब जापान ने 25 बेसिस पॉइंट का रेट हाइक किया। अब जो मार्केट मेकर्स हैं, जो जापान के निवेशक हैं, जो यूएस में इन्वेस्ट कर रहे थे, वो ऑलरेडी अपना पैसा निकाल चुके हैं, इसलिए उस समय मार्केट में डंप आया था। I don't think यहाँ पर जापान अगर दिसंबर, और ये जापान का जो सेंट्रल बैंक है वो बहुत समझदार है, वो लोगों को वार्निंग दे रहा है कि हम दिसंबर में एक और रेट हाइक करेंगे। I think they are preparing people to gradually take their money out. Talking about more positive news कि जो ट्रेडिशनल फाइनेंस कंपनी है, they want to transact in bitcoin, ये बड़ी बात है। कैंटोर फिट्जगेराल्ड जो एक बड़ी फिनटेक कंपनी है उसके सीईओ ने कहा है, और इस बात का मैं बिल्कुल रजामंदी करता हूं क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने भी बड़ी बड़ी यहाँ पर आश्वासन दिए हैं। डोनाल्ड ट्रंप अपना एक पूरा आ, क्या बोलेंगे उसको, एक कमेटी बना रहा है जो बिटकॉइन को लीगल टेंडर के साथ साथ बिटकॉइन में ट्रांजैक्शन अलाउ करने की बात यहाँ पर कर रहे हैं। और यहाँ पर अगले दो मिनट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ना सिर्फ यहाँ पर बड़ी ट्रेडिशनल फाइनेंस कंपनियां आगे आ रही हैं, भावी जो राष्ट्रपति हैं अमेरिका के, उनका भी कहना है कि बैंक जो है, मैं डोनाल्ड ट्रंप की यहाँ बात कर रहा हूँ कि बैंक चाहते हैं और हमें बैंक को एक मौका देना है कि वो बिटकॉइन में ट्रांजैक्शन शुरू कर सकें। ये बहुत विजनरी स्टेटमेंट है डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा भी और उनकी टीम के द्वारा भी कि बैंकों से बिटकॉइन ट्रांजैक्शन कराई जाए। आप इमेजिन कीजिए, आप यूएस के बैंक में घुसेंगे और वो कहेंगे आपको अपना लोन जो है, होम लोन, वो यूएसडी में लेना है कि बीटीसी में लेना है। I think that will be massively game changing. और ये मुझे लगता है कि समय हमारे अपेक्षा से ज़्यादा जल्दी आ रहा है। यहाँ पर जैसे मैंने बात की, अब कैंटर फिट्जगेराल्ड जो है, जो ट्रेडिशनल फाइनेंस की कंपनी के आ, के सीईओ रह चुके हैं, वो डोनाल्ड ट्रंप के ट्रांजिशन टीम को असिस्ट करेंगे, उसके सीईओ होंगे। तो यहाँ पर वो क्या ट्रेडिशनल फाइनेंस का व्यक्ति अगर ऐसे व्यक्ति से मिल जाए जो बिटकॉइन प्रेमी हो, जो कि डोनाल्ड ट्रंप अब हैं, तो फिर आप सोचिए बैंकों में बिटकॉइन कैसे घुसेगा। पॉली मार्केट के हिसाब से डोनाल्ड ट्रंप की जीतने के चांसेस और बढ़ते जा रहे हैं, which is always a very good news. इसलिए मैंने कहा साठ दिन में होने वाले इलेक्शन जिसमें काफ़ी चांस है डोनाल्ड ट्रंप के जीतने के, यदि वो व्यक्ति जीत जाता है और इस समय हम बियरिश बियरिश होते रहते हैं तो फिर हम उसी तरह से साउंड करेंगे, बिल्कुल अचंभे हो जाएंगे, हम हक्के बक्के रह जाएंगे, यार हमने तो पता ही नहीं चला ये पंप क्यों कर गया, एक लाख डॉलर क्यों हो गया। So this is a better situation. I always ask people कि जब आज हम रुक के देखते हैं, जब सोलह हज़ार डॉलर के बिटकॉइन पर मैं लोगों के हाथ पकड़ पकड़ के उनको खरीदवा रहा था, is that a better situation और today is a better situation? Same आप जाकर अपने आप पर हंसेंगे और अपने आप को सवाल करेंगे कि मैं अट्ठावन हज़ार के प्राइस पर बिटकॉइन नहीं खरीद रहा था, रादर मैं सेल कर रहा था, रादर मैं नेगेटिव हो रहा था, क्रिप्टो को गाली दे रहा था। I think we will be set for a surprise, specially if Donald Trump becomes the president and उसकी जो स्ट्रैटेजी है ट्रेडिशनल फाइनेंस के सीईओस को अपनी ट्रांजिशन टीम में लाना, ट्रेडिशनल बैंकिंग में बिटकॉइन को घुसाना, I think best best न्यूज़ है ये मेरे ख्याल से क्रिप्टो के लिए। जहाँ पर बैंक क्रिप्टो को अडॉप्ट करना शुरू कर देंगे वहाँ पर रियल स्पाइक इन बिटकॉइन आपको देखने को मिलेगा। आज का गिव अवे सवाल मैं लगा पूछ लेता हूँ ताकि आप पचास डॉलर जीतने के के लिए जो है कंटेंडर बन सकें। I spoke about a date on which president के इलेक्शन होने हैं। I think वो डेट बहुत क्रिटिकल है। उस डेट को आप जितना रिस्पेक्ट करेंगे, जितना उसका काउंटडाउन शुरू करेंगे, मेरे वीडियो की स्टार्टिंग में इसलिए कहा कि आज एक तरह से ग्यारह नवंबर है, क्योंकि ग्यारह नवंबर को मात्र साठ दिन बचे थे ईटीएफ के आने के, और ईटीएफ आने के बाद क्या हुआ आप अच्छे से जानते हैं, प्राइस कहाँ गया आप अच्छे से जानते हैं। सेम ऐसा ही प्राइस एक्शन होने वाला है अगले कुछ दिनों में। Type the date of US presidential election, आज का गिव अवे सवाल है, और उस तारीख को काउंटडाउन की तरह लगा लीजिए अपने अलार्म क्लॉक में और देखिएगा प्राइस उस दिन क्या होता है और आज क्या होता है। You will be set for a surprise. Type कीजिए, अपना यूएसडी एड्रेस डालिए, और अगर आपको कमेंट्स में कोई व्यक्ति विचलित लग रहा है तो उसका, उसकी सहायता कीजिए, और अपने माता पिता का बहुत सारा स्नेह के साथ ख्याल रखें। वो दुआएं आपको ज़रूर आगे जाके बहुत काम आएंगी। अपना ख्याल रखिए, धन्यवाद, जय हिंद।